आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी तील की चट्नी तो बहुत ही टेस्टी चट्नी है यह और बहुत जल्दी बन जाएंगी इसके लिए कुछ जादा सामगरी नहीं रगींगी हमको तो चलिए फटा-फट से स्टार्ट कर लेते हैं तो यह देखिए मैंने तील ले लिये हैं यह मैंने 100 ग्राम तील से बनाई थी यह देखिए यह थोड़ी मैंने अच्छी कॉलेटी की ली थी और थोड़े लसुन ली है 10 से 12 और खोपरा लिया है और यह कश्मीरी लाल मिर्च कश्मीरी लाल मिर्च से इसका कलर अच्छा आएगा इसलिए और यह सुखा वाला नारियल है इसको मैंने ग्रेट कर लिया था और तील आप अगर कोई और कॉलेटी की ले रहे तो उसमें थोड़े कंकर रहते तो उसको साफ करके ही लेना ऐसे मत ले लीजिएगा पहले उसक गया अगर फुल गैस पे भून आगर फुल गया सब्छानों गे तो यह जल जाएगी अर थोड़ी कड़वी लगेगी तो ये थोड़ी क्रिस्पी हो जाएंगी और पीस्ते में भी आसानी होगी पीस्ते टाइम इसका तेल नहीं मिनिकलेगा अगर ऐसा करोगे तो थोड़ा साई पानी दालना है हाथ से भी छिड़क सकते हो तो ये देखिए ऐसे थोड़ी सी हलकी सी फुल गई है तो मैं अब इसक जा रहे हो तो बना के लेके जा सकते हो या तो आप घर पे भी दाल चावल सी बना हो दाल चावल के साथ या तो चपाती के साथ अगर कोई सबजी ना बनी हो तो ये चटनी अगर बना के रखी हुई तो आप खा सकते हो तो बहुत इजी है और बना के स्टोर कर सकते हो इसको तो यह देखिए उसके बाद मैंने नारियल डाल दिया है नारियल मैंने थोड़ा ही दिया था यानि 100 ग्राम मैंने तील ली थी तो 20 ग्राम ही नारियल लिया है ये नारियल भी थोड़ा सा हो गया मैंने निकाल लिया है उसके बाद मैं मिर्च डाल दूंगी और ये मैंने दो या तीन ही ली थी, ये कश्मीरी लाल मिर्च ली है मैंने, क्यूंकि वो वाली मिर्च साधी वाली अगर तीखी वाली डालोगे तो बहुत जादा तीखी चटनी हो जाएंगी, और कलर भी इतना अच्छा नहीं आएगा, कश्मीरी लाल मिर्च से चटनी का कलर पर भी अच्छा आएगा दिखने में अच्छी दिखेगी तभी तो खाय जाएगी इसलिए कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है मैंने अभी सब हम इसमें डाल देंगे मिक्सी में और पीस लेंगे और लसुन की कलियां डाली थी और नमक डालेंगे अपने टेस्ट के जरू किजेगा ताके मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो यह सब दालने के बाद थोड़ा सा नमक डाला है मैंने और नमक डालके फिर मिक्सी चला ली है और अनाफ मोड पे ही चलाना याने थोड़ा चलाने के बाद बन करना फिर चालू करना मि थोड़ा सा और छोड़ देती है तो वैसा हो जाएगा तो फीसे नहीं जाएगी तो मुझे थोड़ा तीखा चाहिए था इसलिए मैंने जो लाल मिर्श पाउडर आता है तीखा वाला वो डाला है अगर आपको ज्यादा तीखा ना पसंद हो तो अब मत डालिएगा और फिर मैंने मिक्सी चला ली है तो याद रखिएगा अन अफ मोर पे ही चलाना है इसको इसमें से थोड़ा तेल निकल जाएगा तो फिर ये बराबर पीसे नहीं जाती है तो देखिए हो गया है पिसके अब मैं इसको निकाल लूँगी डिश आउट कर लूँगी तो कैसे लगी र रेसीपी के लिए अगर मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो मैं आपसे मिलती हूं न्यू रेसीपी के साथ तब तक के लिए अल्ला आपी स्टैंक्स पर वाचिंग कीप सपोर्टिंग